अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel Mom's Dishes and Vlogs. आज की रेसिपी है हमारा murukku. जी हमारे साइड murukku बोलते हैं और थोड़े लोग chakli बोलते हैं, और आपके साइड क्या बोलते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। माशाअल्लाह बहुत मज़ेदार रहते हैं फ्रेंड्स। जी ये murukku ना आराम से स्टोर करके भी खा सकते हैं, बहुत क्रंची होने, क्रिस्पी होने, बहुत अच्छे रहते हैं। वीडियो में देखिए, आपको दिखाऊंगी, देखिए कितना क्रंची होने हैं, आपको तोड़कर दिखाऊंगी। जी देखिए एक ही हाथ से टूट गए हैं। जी इतना अच्छे रहते हैं फ्रेंड्स। और इसे ना हम एक महीने तक आराम से स्टोर करके खा सकते हैं, एक एयर टाइट कंटेनर में, जी ग्लास कंटेनर में या स्टील कंटेनर में, किसी भी एयर टाइट कंटेनर में आप आराम से स्टोर करके रख सकते हैं। बहुत अच्छे रहते हैं फ्रेंड्स और बेस्ट snack है स्टोर करके खाने के लिए, बच्चों को और बड़ों को, सबके लिए बेस्ट snack है। आप ज़रूर ट्राई करिए। अगर ये रेसिपी पसंद आई तो लाइक करिए, शेयर करिए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो दूसरे मज़ेदार रेसिपीज के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन बटन ज़रूर प्रेस करिए, इससे आपको नोटिफिकेशन पहला पहुंचता है। सो let's start. यह मैं एक बोल में ना वन फोर्थ कप मूंग की दाल ऐड कर रही हूँ मैं। जी मूंग की दाल ऐड करी हूँ और वन फोर्थ कप उड़द की दाल ऐड कर रही हूँ। हम माश की दाल बोलते हैं हमारे साइड, हम माश की दाल बोलते हैं। और ये दो को अच्छा सा वॉश कर लूंगी अब। जी अच्छा सा पानी ऐड करके दो से तीन बार हम अच्छा सा वॉश कर लेना है। वॉश करने के बाद फिर से पानी ऐड करना है। इसमें पानी ऐड करके इसे अच्छा सा हम बॉईल कर लेना है, पका लेना है हम। जी ये मूंग की दाल और ये उड़द की दाल ये दो आके अच्छा सा नरम हो जाना चाहिए जब तक हम पका लेना है। और यह देखिए फाइनल होने जी मूंग की दाल और उड़द की दाल, माश की दाल सब नरम हो गए हैं। अब इसे अच्छा सा हम ठंडा करके मिक्सी के जार में ऐड करके नरम ग्राइंड कर लेंगे। और यहाँ देखिए नरम ग्राइंड हो गया है। अब इसे एक साइड पे रख लेंगे। और दूसरे बोल में ना मैं एक दो कप चावल का आटा ऐड कर रही हूँ मैं। जी राइस फ्लोर ऐड कर रही हूँ, एक दो कप ऐड करी हूँ। अब इसमें ना हम ये ग्राइंड करके रख लेते हैं ना, ये मूंग की दाल और ये उड़द की दाल का ये पेस्ट इसमें ऐड कर देना है, पूरा पेस्ट ऐड कर देना है। ऐड करके अब इसमें मैं स्वाद अनुसार नमक ऐड कर रही हूँ, एक टीस्पून सॉल्ट ऐड करी हूँ और दो टीस्पून जीरा ऐड कर रही हूँ, दो फुल टीस्पून जीरा ऐड करी हूँ और हाफ टी स्पून हल्दी का पाउडर ऐड करी हूँ और एक दो टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर रही हूँ। आप चाहे तो लाल मिर्च का पाउडर कम या ज्यादा कर सकते हैं, लेकिन ना ये लाल मिर्च का पाउडर करेक्ट होने बस हो जाता है। अब इसमें ना मैं जी ऑयल हीट करके ऐड कर रही हूँ। तीन टेबलस्पून ऑयल गरम कर ली हूँ और थोड़ा थोड़ा ऐड कर रही हूँ। आप चाहे तो डालडा भी हीट करके ऐड कर सकते हैं और या घी भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ ऑयल ऐड कर रही हूँ। तीन टेबलस्पून अच्छा सा ऑयल हीट करके ऐड करी हूँ। अब हम एक चमचे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि गरम ऑयल ऐड करे हैं ना, इसलिए हम चमचे से मिक्स कर लेंगे। और थोड़ा ठंडा होने के बाद हम हाथ से मिक्स करेंगे। और देखिए अच्छा सा हम मिक्स कर लेना है पूरे आटे को, लेकिन हाथ से ना अच्छा सा मिक्स कर सकते हैं। और ठंडा होने के बाद मैं हाथ से मिक्स करूंगी। और इसके ऊपर ना थोड़ा पानी ऐड कर देना है जी, थोड़ा पानी ऐड करके थोड़ा थोड़ा ऐड करते हुए हम मिक्स कर लेना है जी। रोटी के आटे की तरह हम मिक्स कर लेना है, लेकिन बिल्कुल घट नहीं करना है फ्रेंड्स। बिल्कुल आटा ना घट करने से जी murukku ना बहुत घट आते हैं, इसलिए आपको वीडियो में दिखाऊंगी। देखिए जी, इसी तरह प्रेस करने से ना प्रेस होना है, बस इसी तरह हम बना लेना है आटे को। और यहाँ देखिए एक murukku का मशीन ली हूँ मैं जी, एक कॉपर का है इसलिए ये कलर में है फ्रेंड्स जी। और इसमें ना मैं अच्छा सा ऑयल अप्लाई करूंगी जी, थोड़ा सा ऑयल अप्लाई कर रही हूँ मैं। ऑयल अप्लाई करके अब इसमें ना मैं ये आटा, थोड़ा आटा ऐड कर दूंगी। हम यहाँ मिक्स कर लेते हैं ना जी, ये आटा आके इसमें ऐड कर दूंगी। और आटा आके ना फुल ऐड कर देना है फ्रेंड्स जी, थोड़ा थोड़ा नहीं ऐड करना है। फुल ऐड करने से ना हमको हाथ को ना दर्द नहीं लगता है। अब इसके ऊपर देखिए इसी तरह का और दूसरा मशीन ऐड करके एक साइड पे रख लेंगे। और यहाँ देखिए मैं एक स्टील प्लेट्स ले ली हूँ मैं, इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल अप्लाई कर रही हूँ मैं जी। ऑयल अप्लाई करके अब इसके ऊपर ना ये murukku मैं प्रेस करूंगी। देखिए आपको प्रेस करके दिखाऊंगी। बस इसी तरह हम प्रेस कर लेना है जी। प्रेस करके लास्ट में ना बस इसी तरह हम निकाल देना है। निकाल के हम इसी तरह पूरे murukku इसी तरह हम प्रेस कर लेना है फ्रेंड्स। और एक murukku प्रेस करने के बाद ना आप ना ये मशीन में फिर से आटा फिल कर दीजिए, तब ना हमको ये प्रेस करने के टाइम पे ना जी हाथ दर्द नहीं लगता है इसलिए, और ज्यादा प्रेस करने का काम भी नहीं पड़ता है। और यहाँ देखिए पूरे murukku मैं इसी तरह प्रेस कर ली हूँ। आप, आपके पास ना बटर पेपर है तो बटर पेपर कट करके उसके ऊपर भी आप ये murukku प्रेस कर सकते हैं, या प्लास्टिक के पेपर के ऊपर भी आप प्रेस कर सकते हैं। लेकिन ये स्टील का प्लेट रहने से ना जी थोड़ा काम आसान हो जाता है। और यहाँ देखिए ये कढ़ाई में ना मैं ऑयल हीट कर ली हूँ और ये देखिए ये murukku ना इसी तरह मैं ऐड कर दूंगी, इसलिए ना ये स्टील का प्लेट है तो आराम से रहता है। और देखिए दूसरा murukku भी ऐड कर रही हूँ मैं जी। सिर्फ मैं दो murukku ऐड करी हूँ क्योंकि ना हमको फ्राई करने के लिए थोड़ा अच्छा रहता है स्पेस। और यहाँ फोम देखिए अच्छा सा फोम आ रहा है जी। ये फोम ना कम हो जाने के बाद हम murukku निकाल देना है, तब हमको पता चलता है ये murukku पक गया है करके। अब, अब एक साइड फ्राई होने के बाद दूसरा साइड हल्का सा टर्न कर लेना है। अब फ्लेम आके मीडियम फ्लेम में रख लेना है, हम मीडियम फ्लेम में रख के हम फ्राई कर लेना है। और दूसरा साइड हल्का सा हम टर्न कर लेना है जी।
आपको वीडियो में दिखाऊँगी, देखिए जी ये फोम देखिए, फोम ना कम होता आ रहा है और यहाँ देखिए फोम कम हो गया है। अब ना हम ये murukku को निकाल देना है जी, बिल्कुल नहीं जलाना है, बस इसी तरह ये कलर में आने तक हम पका लेना है। और यहाँ देखिए हमारे गर्मा गर्म murukku तैयार हो गए हैं chakli जी, थोड़े लोग chakli बोलते हैं ना, माशाल्लाह बहुत मज़ेदार रहते हैं फ्रेंड्स। आप लोग ज़रूर ट्राई करिए। ये मैं बोली थी ना, ये मेजरमेंट से आप ज़रूर ट्राई करिए, बहुत टेस्टी रहते हैं। आराम से स्टोर करके खा सकते हैं हम, EK BAAR बनाने से एक वन मंथ तक आराम से स्टोर कर सकते हैं और बहुत क्रिस्पी होने, क्रंची होने रहते हैं। और हम घर में बना को देने से ना बच्चों को हाइजीनिक होने और हेल्दी होने भी रहते हैं snacks, इसलिए आप ज़रूर ट्राई करिए। अगर आपको रेसिपी पसंद आई तो आपके फ्रेंड्स एंड रिलेटिव से रेसिपी शेयर करिए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो दूसरे मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन बटन ज़रूर प्रेस करिए, इससे आपको नोटिफिकेशन पहला पहुंचता है। इंशाअल्लाह दूसरे मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ या अच्छे व्लॉग के साथ जल्दी में ही मिलेंगे। जब तक दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।